Hello everyone, my name is Chandan Singh. Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ मेक के कितने इस्तमाल होते हैं? बहुत सारे यूजेज होते हैं मेक के, जो भी में में यूजेज हैं, वो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ, guys. तो इस वीडियो को पूरा देखना ही होगा, अगर आपने पूरा नहीं देखा, that would be your problem. चलेगए, शुरू करते हैं. Guys, सबसे पहला जो मेक का इस्तमाल है, वो आप देखिए, यहाँ है कि, लिखा है कि, to perform an action. किसी action को perform करना. अब ये action को perform करना किस sense में है? action को perform करना, तो do भी होता है, कि I am doing something, मैं कुछ कर रहा हूँ. यहाँ पर do से थोड़ा अलग है ये make. ये make के बाद आपको एक noun को लगाना होता है, और उसकी particular list है. कि उनों जगह पर आपको make का इस्तमाल करना है. तो कुछ list के जो items के मैं आपको दिखा रहा हूँगा. जैसे, आप जब make बोलेंगे, तो make के बाद आपने बोला an announcement. तो make an announcement. अब यहाँ पर आप बोलेंगे do an announcement तो ये ठीक नहीं है. तो make के साथ कुछ चिपके हुए हैं, वो चाहिए चाहिए. तो ये list आपको मिल जाएगे, फिलाल इतना आपके लिए काफी होगा और इतना use होता है daily life में. तो make an announcement का मतलब है कि कोई भी जब announcement करना चाहता है, तो वो जब sentence बनाएगा, तो make का इस्तमाल करेगा. Tense के हिसाब से make को change करना है. Make है, makes होगा, making होगा, made हो जाएगा. जैसे मैं एक announcement करना चाहता हूँ, तो I want to make an announcement. तुम announcement कर रहे थे, you were making an announcement. तो ऐसे ही बहुत सारे words हैं, जैसे make a suggestion, I want to make a suggestion, make a call, किसी को phone करना है तो आप कहेंगे, I want to make a call, या I was making a call, I have made a call, I made a call yesterday. तो ऐसे आप इस्तमाल करेंगे. देखिए, money में भी आपने सुना होगा शायद, make money, यानि कि पैसे कमाना. आप कह सकते हों कि, you know, these days I am making money, मैं पैसे कमा रहा हूँ, you are making money, तुम पैसे कमा रहे हो, यहाँ भी इस्तमाल होता है. Make a comment, you are making a comment, वैसे तो comment के लिए, pass का भी इस्तमाल होता है, you are passing a comment, but make का भी इस्तमाल होता है. Changes के अंदर, I am making some changes, मैं कुछ changes कर रहा हूँ, तो इसकी हिंदी पर ना जाए, इसकी हिंदी कहीं पर है कि मैं पैसे कमा रहा हूँ, कहीं पर मैं कर रहा हूँ, तो इसकी हिंदी इस तरीके से आ रही, इसलिए लोग पूछते हैं कि सर्ट, do और make में क्या अंतर है, पूछते रहते हैं सवाल, मैं do पर एक अलग से वीडियो बनाऊँगा, make an offer, जैसे कि he made an offer, यानि कि उसने एक offer दिया, तो यहाँ पर देने का है, he made me an offer, ऐसे भी कह सकते हैं, यानि कि उसने मुझे एक offer दिया, या he made an offer to me, ऐसे भी कह सकते हैं, make a decision, कोई निरने लेना, I am going to make a decision, या he has made a decision, उसने एक निरने ले लिया है, make an effort, कोई effort करना, कोशिश करना, that I was making an effort, मैं एक कोशिश कर रहा था, make a mistake, सुना होगा, that you have made a mistake, तुमने गलती कर दी है, या you have made an error, तुमने एक error कर दिया है, make the bed, बिस्तर लगाना है, तो आप कह सकते हूँ, कि I have made the bed, मैंने भईया बिस्तर लगा दिया है, I have made the bed, make an exit, मतलब यहां से निगल जाओ, तो आप कह सकते हो, कि guys, please make an exit, वही आप exit लीजे जरा, चले जाएए, make a progress, you are making a progress, तुम प्रोग्रेस कर रहे हो, तो इसकी हिंदी कई जगा, करना भी आ रहा है, कई जगा, कमाना भी आ रहा है, तो आपको यह words, यह phrases, याद होने चाहिए, कि इन जगहों पर, आपको make का इस्तमाल करना है, कई पर common error भी ऐसा, आता है guys, तो यह clear है, I hope आप समझ गया होंगे, अब आते हैं इसके, दूसरे इस्तमाल पर, देखिए guys, दूसरा इस्तमाल भी, और मैं आप से कुछ करवाऊंगा, आप पानी नहीं पी रहे हैं, और मैं आपको पानी पिलाऊंगा, तो मैं क्या बोलूँगा, कि मैं आपको पानी पिलाऊंगा, I will make you drink water, तो cognitive sentence का मतलब है, कि सामने वाला, दो लोग होंगे, दो लोग चाहिए, एक कुछ करने को त्यार नहीं है, और दूसरा उससे उस काम को करवाएगा, यानि कि पहले वाले इंसान का जो काम करना है, उस काम को करने का कारण दूसरा वाला बनेगा, यानि कि अगर मैं बोलू कि I will make you clean this room, यानि कि अगर आप इस room को clean नहीं करेंगे, तो I will make you clean, मैं कुछ ऐसा कर दूँगा कि आप clean करेंगे, तो आपके clean करने का कारण मैं बनूँगा, इसलिए cause है, cause से बना causative, causative sentence है ये, जैसे कि I will make you cry, मैं आपको रूलाओंगा, मुझे मत रूलाओ यार, don't make me cry, तू मुझे हसा रहा है, you are making me laugh, मैंने उसे सुला दिया, I made him or her sleep, तो यहाँ पर आप make का इस्तिमाल करते हैं, causative आपे से बहुत उको पता है, मैं अल्रेडी वीडियो बना चुका हूँ, अब आते हैं, जो सबका favorite होता है make, हर बंदा हिंदी में, सुचता है make मतलब बनाना, तो बनाने की sense में, मैंने हिंदी में ही बनाना लिख दिया है, क्योंकि सबकी दिमाग में घुसा हुआ है, अब इसके अंदर आप कोई भी sentence बोले, जिसका अर्थ बनाना ही आएगा, जैसे कि you are making your life difficult, तुम अपने जिंदगी को difficult बना रहे हो, मुश्किल भरा बना रहे हो, he is making tea, वो चाय बना रहा है, और कुछ और भी ऐसे sentences हैं, जो आप खुद इस पर create कर सकते हैं, make के उपर, मैं आपको कुछ examples sort देता हूँ guys, he has made many friends, उसने बहुत सारे दोस्त बना लिये हैं, you should make a note, तुमें एक note बनाना चाहिए, he is making a film, वो एक film बना रहा है, और इस तरीके साब make का इस्तमाल करते हैं, जहां पर बनाने के sense में इस्तमाल होता है guys, खाना बनाने में make food का आप इस्तमाल करते हैं, आपको पताएंगे, तो ये तो आपका हो गया number 3, अब आते हैं चौथे number पर, चौथा जो है इसमें ध्यान देना है, make someone या something into something, someone भी हो सकता है, और something भी हो सकता है, किसी आदमी को, या मतलब किसी प्रानी को या किसी चीज को, आप किसी और चीज में तबदील कर देते हैं, वहाँ भी आपको make का सहरा लेना पड़ता है, जैसे कि, he made this room into an office, खास कर तो चीजों के बारे में होता है, कि उसने इस कमरे को office बना दिया, और किसी इंसान के लिए भी कह सकते, you have made yourself into dash dash dash, you have made yourself into monster, तुमने खुद को भी या राक्षस बना लिया है, तो ऐसे भी कह सकते, तो यहाँ पर जब आप make बोलेंगे, और जैसा tense होगा, वैसा आप make को change करेंगे, तो make के बाद उस चीज को, फिर into, फिर जिस चीज में तबदील हुआ है, वो आपको दिखाना होगा, जैसे she made this shirt into a mop, इसने इस shot को पोछा बना दिया है, तो she made this shirt, तो made के बाद, जो चीज है, जो original है वो, और फिर into के बाद, जिसमें वो convert हुआ है, वो दिखाना है, यह भी clear है, अब आते हैं number fifth, यहाँ पर लिखा है कि to produce a total, कई बार आप make का इस्तमाल ऐसे भी करते हैं, कि आपके पास अगर, मालो की, मैंने आपको 8 questions दिये, आप क्यारो सेट 10 कर दो न, तो आप कैसे एक तो, please make it 10, तो make it 10 का मतलब है कि इसको आप 10 कर दीजी, जो 8 है इसको convert करके आप 10 कर दीजी, तो ऐसे में to produce a total, एक total आप चाहते हो, उसमें कुछ add करके total पर पहुँच जाए, तो उस number को संख्या को इसको दिखाने के लिए भी, आप make का इस्तमाल करते हो, ऐसे कि make it 200, मालो किसी ने 190, 199 बनाया है, मालो run बनाया है, आप कहरो कि make it 200, यानि कि इसको 200 कर दो मैं रूपए कह रहा हूँ, वो कुछ भी हो सकता है, तो आप समझ पा रहे हैं, यहाँ भी इस्तमाल होता है, कि तुरंद आपके मूँ से make निकलेगा, make it 50, make it 20, make it 200, इस तरीके साब बोल सकते हैं, anyways, तो यहाँ तक तो आप समझ गया होंगे, जिसमें सबसे ज़्यादा जो main था, वो यह था, और जो causative वाला है, और जो तीसरा जिसको बनाना बनाना लोग कहते हैं, यह तो बिल्कुल चाहिए, अब क्या है, कि एक confusion भी है दोस्तों, अब confusion यह है, कि make का मतलब, clear है कि इतने सारे हैं, plus make मतलब बनाना भी है कि, मैं तुम्हें एक engineer बना दूँगा, I will make you an engineer, लेकिन make का मतलब, एक जगा बनना के sense में भी आता है, अगर मैं बोलू, कि मैं एक actor बनना चाहता हूँ, मैं बोलूँगा कि, I want to make an actor, अगर मैं इस sentence बोलता हूँ कि, I want to make an actor, तो लोगों को लगता है, make an actor, यह actor बनायेगा या बनेगा, क्योंकि हम लोग आम जिंदगी में कैसे बोलते, I want to become an actor, I want to be an actor, ऐसे, लेकिन I want to make an actor, ऐसा भी होता है, और मैंने कई बॉलिवूड इस्टार्स के मूझ से यह सुना है, make का इस्तमाल, तो यहाँ पर make का इस्तमाल का यह मतलब है, जैसे हैं लिका है, I will make an actor, कि उस बंदे के अंदर कुछ quality है, और वो future में ऐसा बन सकता है, तो वहाँ भी make का आप इस्तमाल कर सकते हो, यानि कि become के sense में आप make का इस्तमाल कर सकते हो, तो यह confusion में दूर कर रहा हूँ, कभी अगर कोई बोले, कि he wants to make a politician, तो आप समझ जए ही कि अच्छा, वो खुद एक politician बनना चाहता है, तो यहाँ इस्तमाल होता है, confusion है इसके अंदर, बट इस make का मतलब become वाली feeling है, तो यह बताना मेरा फर्स था कि कभी आप confused हो जाए कि अच्छा, क्या है, तो यह हो गया, उसके बाद phrasal verb की एक list आती है make में, जैसे कि make a noise, आपको पता यह शोर मचाना, make sure, make sure that it happens properly, make out, make off with, बहुत सा है, make out मतलब समझना, make off with का मतलब कोई चीज लेकर भाग जाना, चुरा कर भाग जाना, जैसे he made off with my mobile, हो मेरा mobile लेकर भाग गया, तो इसकी तो पुरी list आपको याद करनी होगी, या मैं फिर एक make के उपर phrasal verb लाऊँगा, क्योंकि phrasal verb, get के उपर, take के उपर, make के उपर, इसकी पुरी list बनी हुई है, तो यह तो आपको, यह तो खुद प्रैक्टिस करें, कहीं से निकाले, नहीं तो मैं लाऊँगा, तो बस यही है, अब आगे मैं कोशिश करूँगा, कि do के उपर वी वीडियो बनाओ, कि do के कितने इस्तमाल होते हैं, तब आप अंतर समझ पाएंगे, कि make और do का difference क्या होता है, तो गाईस, बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, till then, take care, keep practicing and have fun, अगर आप चाहें, तो इसका एक screenshot ले सकते हैं, friends, thank you guys.